वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभ निर्विघ्नम कुरुमेदेव सर्वकारेशु सर्वदा आज हमारा हिंदुस्तान सूर्वीरों की वीरता के लिए सत्यों के सत्यों के लिए एवं देवी देवताओं के चमतकारों के लिए पूरे विश्व में अग्रणी है ऐसा ही एक करिश्मा दिल्ली की रहने वाली एक महला के साथ हुआ इस करिश्मे का एक एक सब्द सत्य है एवं सिख्षा प्रद है भगत के वस में है भगवान भगत के वस में है भगवान भगत के वश में है भगवान भगत बिना ये कुछ भी नहीं है भगत इसकी जान भगत के वश में है भगवान भगत मुरली वाले की रोज व्रिंदावन डोले खृष्ण को लल्ला समझे खृष्ण को लल्ला बोले शाम के प्यार में पागल हुई वो शाम दिवानी अगर भजनों में लागे छोड़ दे दाना पानी प्यार करण वो लागी इससे अपने पूत्र समान भगत के वस में है भगवान भगत के वस में है भगवान भगत के वस में है भगवान दिल्ली की रहने वाली थी दिल्ली में ही साधी हुई ससुराल आ गई किन्तु व्रिंदा बन जाना नहीं छोड़ा बच्चे हो गए बच्चे बड़े होने के बार बच्चों के भी साधी हो गई प्रन्तु व्रिंदा बन जाना नहीं छोड़ा लेकिन जब बढ़ापा आ गया चलने फिरने में असमर्थ हो गई तो आखरी बार ब्रिंदा बन गई और वहां से अपने लला की मुर्ति ले आई वो अपने कृष्णि लला को कलेज लगा कर रखे हमेशा सजा कर रखे कलाड लडा कर रखे हमेशा सजा कर रखे कलाड लडा कर रखे वो दिन में भाग के देखे, करात में जाग के देखे, कभी अपने कमरे से, शाम को जात के देखे अपनी जान से जादा रखती, अपने लला का द्यान, भगत के वस में है भगवान जान में है भगवान जनमस्तमी का दिन आया दुर्भागे से बुडिया माई की तबियत खराब हो गई अपने बेटे बहु से बोली बेटा, मेरे लला को दूस से इसनान करा दो माखन मिस्री का भुग लगा दो एवं चंदन खिसकर चंदन का लेप लगा दो और आज इसका जनम दिन है इसके कपड़े भी बदल दो एक साथ इतना सारा काम बेटे बहु को जंजट से लगने लगे किन्तु मा की तवियत खराब देखके बेवमन से काम में लग गए कपड़े बदलने के लिए जो ही मुर्ती को उठाया अचानक मुर्ती हाथ से गिर गए बगल के कमरे में मा बैठी थी उसके कलेजे को धका सलगा मा का दिल जान गया कोई अनहोनी हुई है पूछने पर बेटे बभुने बताया मा कोई खास बात नहीं है कपड़े बदलते समय मुर्ती हाथ से छूट गई थी उठा कर वापस रख दी है चिन्ता नहीं करना इतना सुनकर मा का कलेजा फट गया सन रह गई बोली बेटा तू कहता है कोई खास बात नहीं है मेरा छोटा सा लल्ला इतनी उपर से गिरा पता नहीं कहा कहा चोटाई होगी पता नहीं मेरा लल्ला सही सलामत है या नहीं अपने बेटे बहु से बोली वो लल्ला लल्ला पुकारे हाई क्या जुल्म हुआ रे बुढ़ापा बिगड़ गया जी लाल मेरा कैसे गिरा रे जाओ डाक्टर को लाओ लाल का हाल दिखाओ अगर इसको कुछ हो गया मुझे भी मार गिराओ रोते रोते पागल हो गई घर वाले परशान भगत के वस में है भगवान भगत के वस में है भगवान भगत के मश में है भगवान भगत के मश में है भगवान माँ डाक्टर बुलाने के लिए जित करने लगी लगी बेटे बहु ने लाख समझाया पर मा नहीं मानी बेटा जोर से बोला मा तू पागल हो गई है एक मुर्ति के लिए डाक्टर बुला रही है पडोसी देखेंगे डाक्टर को और यह सारा किस्सा सुनेंगे तो हसेंगे और कहेंगे मा तो पागल है, बेटे बहु भी पागल है, मा के कहने में आकर मुर्ति के लिए डाक्टर बुलाया है, बुडिया माई का रोना धोना सुनकर, पडोसी कटे हो गए, घर में बहस बाजी हो रही थी, जब अडोसियों ने पूछा, तो बेटे ने बताया, क्या बताओं भाई साथ, मेरी मा जरासी पागल हो गई है, व्रिंदावन गई थी, वहाँ से एक लड़ू गोपाल की मुर्ति ले आए, कहती है, ये मेरा सबसे छोटा लला है, आज सुबह जब मैंने कपड़े बदलने के लिए मूर्ति को उठाया, तो अचानक मूर्ति छूट गई, अब मा कहती है, डाक्टर को ले के आए, आप भी बताये भाई साथ, समाज में हसी होगी, और इस मूर्ति के लिए डाक्टर को लेने गया, तो डाक्टर भी हसेगा, पडोसियों में एक बुढ़ा पडोसी बड़ा समझदार था, उसने बेटे को समझाया, देख बेटा बुढ़ापे में और बच्पन में कोई फर्क नहीं होता, तुम्हारी मा के दिमाज में अगर बहम हो गया है, तो बहम निकालना ब बात मान ले, यहीं बगल में डाक्टर रहता है, तु सारी बात डाक्टर को समझा, और फ्रीस वहीं पर दे दे, तेरी मा, तेरी बात नहीं मानेगी, प्रंद तु डाक्टर आकर समझाएगा, तो उसकी बात मान जाएगी, घर का जगड़ा भी खतम हो, तेरी मा का बहम भी बेटे को बात समझ में आ गई, डाक्टर के पास गया, फीस पहले ही दे दी, और वो सारी बात डाक्टर को बताई, जो पडोसियों को बताई थी, डाक्टर को बात समझ में आ गई, फीस पहले ही मिल गई थी, डाक्टर तुरंद तयार हो गया, डाक्टर घर पर आया, और उ तल से मैया ये तेरा शाम सलोना बड़ा बे जान है ये जैसे मिट्टी का खिलोना सारी दुनिया में ढूंडो बहम की दवा नहीं है चोट पी तल को आए ऐसा तो हुआ नहीं है केवल तेरी ममता है ये मुर्ती है बे जान भगत के वस में है भगवान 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 डाक्टर की बात सुनकर बुडिया माई ने कहा डाक्टर क्या उमर हो प्रगत के वस में है भगत के वस में है भगत के वस में हैं अब यह तेरी डाक्टर सुनकर हख्का बख्का हो गया बोला माई 65 साल मा बोली डाक्टर तूने जिंदगी के 65 साल बेकार कर दिया तूने इतना भी नहीं सिखा कि मरीज को देखे बिना वो पकड में नहीं आता तूने मेरे लल्ला को दूर से ही देखकर कह दिया कि यह पीतल की मुर्ति है कम से कम चेकिन तो करता डाक्टर को अपनी गत्ती का एहसास भी हुआ और थोड़ा घुसा भी आया उसने कहा ले माई तेरा बहन निकाल देता हूँ उसने मुर्ति के माथे पर हाथ रखा और कहा बोल माई क्या है कुछ नहीं है उसने मुर्ति के सिदे पर हाथ रखा कहा बोल माई क्या है कुछ नहीं है उसने मुर्ति की नवज पकड़ी और बोला बोल माई क्या है कुछ नहीं है तब बुडिया माई बोली प्यार से देख डाक्टर, मेरा लल्ला अभी पहुत छोटा है और तु बुड़ा हो गया है, हो सकता है मेरे बेटे की नवज धीरे चल रही हो सीना धीरे से धड़कता हो तु हाज से नहीं पकड़ पा रहा हो मा की ममता है नहीं मानती तु मेरा बेहम निकालने के लिए एक काम कर दे अपनी बक्सा में एक मसीन रखता है बुडिया माई को इस्टेतो स्कोट का नाम नहीं मालुम था वो मसीन धीरे से धड़कने वाली धड़कन भी पकड़ लेती है एक बार उस मसीन से चेकिंग कर दे मेरा बहन निकल जाएगा डॉक्टर ने फीस लिथी उसका फर्द बनता था कि जैसे घर वाले बोले उनकी बात माने चेकिंग तो करनी पड़ेगी डॉक्टर ने बे मन से इस्टेटोस्कोप निकाला अपने दोनों कान में लगा कर गोल वाला चकर मुर्थी के सीने पर रख दिया आगे क्या हुआ सुनिए जो ही सीने से लगाया और डाक्टर चकराया उसने कई बार लगाया पसीना जम कर आया देख ये अद बुद माया रह गया हक्का बक्का पसीना लगा पोँचने छूटी गया उसका छक्का पसीना लगा पोछनी छूट गया उसका चक्ता धड़क रहा सीना लल्ला का मुर्ती में थे प्राण भगत के वस में है भगवान मुर्ती का सीना धड़क रहा था डाक्टर के होस उड़ गए हाथ काप रहे थे मन में सोच रहा था अभी तक तो बुड़िया माई को बहम था कई मुझे तो बहम नहीं उसने सेकडो बार चेकिंग की धड़कन चल रही थी डाक्टर ने स्टेतोस्कोप अपने कान से निकाला और पसीने से लटपत जमीन पर बैठ दया बुड़िया माई ने पूछा डाक्टर कुछ समझ में आया मेरे लल्ला को क्या हुआ अब तो ठीक है डाक्टर ने बड़ी हिमत बटोर कर कहा मैया मैं डाक्टर हूँ नबस देखकर सारी बीमारी पकड़ लेता हूँ मैया उझे सारा माजरा समझ में आ गया है जो कनईया के दिल की धड़कन सुन ले उसकी आत्मा में तो ज्यान होई जाता है डाक्टर को भी ज्यान हो गया था मा तु ये मज सोचना कि मुर्ती तेरे बेटे बहु के हाथ से गिर गई बेटे बहु को दोस मत देना उन्हें नहीं डाटना मा तेरा ललला कैसे गिरा ये डाक्टर जान गया है मेरी बक्षा में ऐसी कोई दवाई नहीं जो तेरे ललला के लिए बनी हो डाक्टर को आत्मा में ज्यान होने से उसने बड़ी भक्ति पूर्ण और भावना पूर्ण बार मा को बताई कि मा इसकी एक इदवाई है जो किसी डाक्टर के पास नहीं मा वो सिरिफ तेरे पास है तिर ये लल्ला मचल गया था उम्हारी गोद में आने जरासा उचल गया था तु इसको गोद में लेले लाल मुसिकाने लगेगा गोद में खुद भी नाचे तुमें भी नचाने लगेगा कस के पकड़ियो लल्ला तेरा थोड़ा सा सैतान भगत के वस में है भगवान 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 डॉक्टर इतना कहकर उठा ग्रीफ केस वहीं छोड़ी इस्टे तो इसको वहीं पड़ा रहा जो फीस पहले से ही लेकर जेव में डाली थी निकाल कर गदे पर पटक दी और जाने लगा बुडिया माई बोली डॉक्टर अपना सारा समान छोड़ कर कहा जा रहा है कम से कम अपनी बक्सा तो लेते जाए डाक्टर पलट कर बोला माई अभी समान की मुझे को जुरूत नहीं पड़ेगी अभी ये मेरे लिए बेकार है और डाक्टर आख में आसु भर कर बोला देख तेरे लाल की माया बड़ा घबरा रहा हूँ जहां से तु लला लाई वही पे जा रहा हूँ बुला कर तुमने मुझे को बड़ा एहसान किया है आज से सारा जीवन उसी के नाम किया है एक एहसान कर दे तेरे लला से कह दे वही ब्रिंदावन में मां ये डाक्टर प्राण दे दे बनवारी मां तू नहीं पागल पागल सारा जहान भगत के वस में है भगवान और इस करिश्मे को सुनकर इस सच्चाई को सिकार करना पड़ेगा की मा की ममता के आगे देखो भगवान हारे एक पथर की मुर्ती देखो किलकारी मारे भाव ना होगी सच्ची जो दिल में प्यार होगा हमेशा इस धर्ती पे यूँच मतकार होगा मैया तुम को तेरे लला को कोटिन कोटि प्रणाम भगत के वश में है भगवान भगत बिना ये कुछ भी नहीं है भगत इसकी जान भगत की वश में है भगवान भगत की वश में है भगवान भगत की वश में है भगवान